कि हलो बच्चो केमिस्टी क्लास में आपका श्वागत है और मैं हूँ आपका केमिस्टी टीचर सतीश स्रिवास्तवा तो आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेकर आया हूँ हो है वेपर प्रेशर वास्त दाब ठीक है जो हम इसकी डेपनीशन से भी समझ सकते हैं कि दप्रेशर एग्जर्टेड वाई वेपर ओन सर्फेस इन एकुलिब्रियम स्टेट आफ वेपराईजेशन एड पर्टिकुलर टेम्प्रेशर मतब एक पर्टिकुलर टेम्प्रेशर दिया गया हो और जब वेपराईजेशन एकुलिब्रियम आ गया हो तब उस समय जो वेपर बन रही है लिकुड की जो वेपर बनी हुई है उसके द्वारा जो प्रेशर किसी भी सर्फेस पर एक्जर्टिट किया जाता है उसे ही हम क्य आप गोलते हैं वैपर प्रेशर, देखू कैसे, मान जाए कि यह लिकूर भरा है, इसका वैपोराइजेशन शुरू हुआ किसी टेंपरेशर पर, धीरे धीरे यह कंटेनर के अधरेजनर आप इसको आपने भग के रख रख कर रहा है, तो धीरे धीरे यह लिकूरी वैपर यहा वैपोराइजेशन, उस समय जिदिनी वैपर बननी थी, मैक्सिमम बन गई थी, अब यह जो वैपर बनी हुई है, वो इस निकूर की सर्फेस पर, या इस कंटेनर की वाल पर, जो भी प्रेसर एग्जर्टेट करती है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, वैपर प्रेशर, मतलब यह कि दप्रेसर एग्जर्टेट वाइपर, ओन सर्फेस इकुलिब्रियम और वैपोराइजेशन, एड पर्टिकुलर टेंप्रेचर, किसी ताप पर वास्तन की साम जवस्था में, वास्त द्वारा सकर पर आरूपित दाभी, क्या बच्छो, वास्त दाभ, समझ गई ना, कि सी प्रेसर एग्जर्टटेड वाइपर, ओन सर्फेस, एड इन पर टिकुलर टेंप्रेचर, मतब किसी परटिकुलर टेंप्रेचर पर वैपर दॉ很有कितना प्रेसर एग्जर्टिड किया जाता है, वही वेपर प्रेशन समझ गई ना तो यहां तक तो यह definition हो गई vapor pressure अब हम आते हैं कि एक solution हो और एक solvent हो तो उनके vapor pressure में क्या difference होगा समझ गई ना मतलब है कि एक solution और एक उसी के solvent के vapor pressure का अगर हम difference देखें तो हम पाएंगे कि solution मतलब ऐसा solution जिसमें non-volatile solute मतलब कोई solid solute जो vaporized नहीं होता तो ऐसे solution जिसमें non-volatile solute हो उस solution का जो vapor pressure होता है उसी के solvent के vapor pressure से कम होता है एक particular temperature पर जब दौनों को एक ही temperature पर रखा गया हो ऐसा क्यों होता है क्योंकि अगर आप एक pure solvent लें तो solvent की surface पर केवल और केवल क्या होंगे solvent के molecule जो की volatile nature के और वो सब ही क्या होंगे surface से vaporized हो सकते ऐसे में एक particular temperature में ज्यादा vapor बनेगी और vapor pressure भी क्या होगा ज्यादा हो जाएगा लेकिन अगर हम एक solution ले ले और उसमें एक non-volatile solute mix है तो ऐसे में क्या होगा कि solute के कुछ particles surface में आ जाएगे surface में आ जाएगे ऐसे में surface में तो volatile solvent molecules थे वो कम हो जाएगे उसके नमपर आप particles कम होंगे और उसी temperature पर उनका vaporization rate कम हो जाएगा ऐसे में यहाँ कम vapor बनेगी और क्या होगा vapor pressure कम हो जाएगा हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि मालो एक line में 10 बच्चे खड़े हैं जो सब के सब दोड़ सकते हैं हमने solvent की तरह गए हैं सब दोड़ लगा देते हैं एक fixed time कर अब मालो उसी भीड में यहाँ 10 बच्चे मालो खड़े तो सब दोड़ लगाने वाले थे अब उसी 10 बच्चों में से 4 बच्चे हटाके और ऐसे लोग खड़े कर दिये जाएं जो कि दोड़ नहीं सकते हैं तो अब उतने ही उस line से अब कितने बच्चे दोड़ लगाएंगे 6 बच्चे तो कहां 10 बच्चे लगा रहे थे और आप कहां 6 बच्चे लगा रहे हैं तो इस तरह से ऐसा ही हम किसमे समझ सकते हैं जहां सर्फेस से मालो यह 10 बच्ची वैपराइज हो रहे थे उन में से 4 आपके कौन से आ गए मालो non-volatile solute particle आ गए सर्फेस पर तो वैपराइजेशन रेट क्या हो गई, कम हो गई तो यही कारण है कि वैपर pressure of solution containing non-volatile solute ठीक है, less than that of its pure solvent because surface area of solution covered by some non-volatile solute particle which are decreases rate of vaporization as a result also vapor pressure decreases तो समझ गए ना हम बच्चे बच्चों की अगर एक विलियन लिया जाए और उसी का बिलायक लिया जाए तो विलियन का जो वास्पता है उसके बिलायक के वास्दाव से कम होगा कारण क्या है कि विलियन की सतह पर कुछ एक वास्पताव क्या बिले अणू आ जाएंगे जिससे वो वास्पताव क्या कर देंगे कम कर देंगे जबकि बिलायक की सतह पर केवल और केवल बिलायक के अणू है जो volatile हैं तो सब के सब वास्पित होंगे और वास्पदाब क्या होगा जादा होगा तो यही पे ने लिखा है कि वेपर प्रेसर अफ सॉलूशन containing non-volatile solute is less than that of the vapor pressure of its solvent because in solvent more molecule escape from surface मतलब solvent में क्या होगा जादा से जादा हो जो है escape होगे मतलब हटे के vaporize होगे but in solution because some non-volatile molecules occupy surface area and decrease the rate of vaporization इस तरह से solution में कुछ non-volatile molecule आजाएंगे तो rate of vaporization को कम खर जेते हैं जिसके कारण ही हम यह कहें कि vapor pressure of pure solvent always greater than vapor pressure of solution containing non-volatile solute और हमें यहाँ पर इसी solution और solvent के vapor pressure से related कुछ laws पढ़ने हैं जो हम अभी आगे देखेंगे तो पहले आगे से नोट करें अब हम आते हैं solution और solvent के vapor pressure से related ठीक है जो एक law है जिसे बोला गया है round's law ठीक है यह जो law है it gives relation between vapor pressure of component and its amount or quantity in solution मतलब यह जो law है यह इसी component के vapor pressure और उसकी क्या amount है solution में जिसे हम mole fraction के form में लेंगे उसके बीच का एक relation है देखो इसमें क्या बोला गया है कि vapor pressure of component in solution is directly proportional to its mole fraction in solution मतलब है कि किसी भी solution में जो component है जो volatile होए उसका जो vapor pressure होता है वह है solution में उसी के mole fraction के क्या होगा directly proportional मतलब सीन ऐसा है कि solution पे उसकी amount जितनी जादा होगी जितने जादा moles होगे उसका vapor pressure उतना ही जादा आएगा जैसे तो हम इस तरह से कि vapor pressure of component in solution is directly proportional to its mole fraction in solution गिलियर पे घटक का वास्ताव उसके mole प्रभाज के समानुपाती होगा अब हम यह आपक कि यह है vapor pressure of component in solution तो हम इसको लिख रहे हैं कि directly proportional to its mole fraction in solution मतलब solution में उस component का mole fraction कितना है उसके directly proportional है और जब यह sign हटाएंगे तो एक नया constant आगया और यह है vapor pressure of component in solution to pure state इसे बोलते हैं P naught या P standard तो इस तरह से हम देखें कि यह जो हमारा formula बनागी है y is equal to m x इसका मतलब है कि हम x और p के बीच में graphical representation करें तो हम पाएंगे कि जो pressure है तो जैसे जैसे mole fraction बढ़ता जाएगा solution का तो उसी तरह से क्या होता जाएगा बढ़ता जाएगा तो यह जो state line है वो original point से चल रही है इसका जो slope है वहीं किसके बराबर है P naught ठीक है के बराबर है तो इस तरह से जो solution होता है अब हम अगर solution में बात करें कि solution में x की value जो होती है वो 1 नहीं होगी क्यों कि x क्या है कि mole fraction आप component तो solution में जितने components होते हैं उन सब के mole fraction का sum 1 होता है इसका मतलब है कि इसकी value 1 नहीं होगी 1 नहीं होगी तो इसका मतलब है इसका product जो है जो ठीक है यह नहीं दोनों का product है वो इससे कम आएगा इसका मतलब यह हुआ कि solution में component का जो vapor pressure होता है वो हमेशा उसकी pure state के vapor pressure से कम होता है और यह हमने solution and solvent के vapor pressure में भी देखा कि जो solution होता है इसमें जो component का vapor pressure है वो हमेशा उसकी pure state से कम हो जाता है समझ गए ना और वो यह भी equation ऐसा बताता है तो आप इसका graph बनाएं और यह लिख लें यहाँ पर यह लिखा है x mole fraction of component इसका mole प्रभाज p0 जो है vapor pressure of component in pure state और p क्या है vapor pressure of component in solution तो आप इसे note करें अब देखो मानग की एक ऐसा solution लिया जाएं जिसमें दो component a और b हैं और दोनों volatile हैं मतलब ऐसा billion नहीं जिसमें दो गटा a और b हैं और दोनों क्या हों वास्ट सीव हैं ठीक है और हम यह मानग की a more volatile than b मतलब a जो है उस पी वास का सीवता b से कहा है जाएं मतलब a जल्दी वास पे तो उद्दा है बीडियर स्पेक में तो हम जानते हैं कि ph क्या होगा p0 a into x a इसी तरफ प्य प्यूट प्यूट b into x b तो total solution का total pressure यहां पर जो pt है यह कहा है total pressure of solution मतलब solution का जो फुल दाव है तो दोनों के अंसिक दाव partial pressure का sum होगा जो कि Dalton's law के अंदर तो हम दोनों के partial pressure को इस तरह लिखें और आगे बढ़ाते जाएं x a plus x b कितना होगा है 1 तो हम x b is equal to 1 minus x a लिख सकते हैं तो इस पूरे equation को हम a के मुल fraction के बेस पर देखें तो और आगे बढ़ते जाओगे तो आपको equation मिलेगा p total is equal to p not a into x a minus p not b into x b plus p not b आप a common ले, x a common ले तो आपका ये equation बनेगा तो आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर x a आता है तो यहाँ पर table एक बार ही जो है a का pressure standard state में आएगा बाकी b के दो जबहे आ रहे हैं ऐसा क्यों कि अगर हम इसे one कर देंगे तो ये दोनों cancel हो जाएंगे तो total pressure के बल्द a की प्योर state के बेपर pressure के बनाबर हो जाएगा ठीक इसी करे से मालो आपने यहाँ x b कर दिया तो यहाँ p b यहाँ पर दिया आजाएगा p a p a बिल्कुल ऐसे ही आपको p not a p not a मतना इस तरह से आपको याद रखना है कि जो component यहाँ आएगा उसी का एक बार pure state का वेपर pressure आएगा बाकी दूसरी component उताएगा तो इस तरह से आपको आसानी से याद रखना होगा और इसके related कुछ questions भी आएगे कि हम आगे देखेंगे अब अगर हम इसके graph में चले अभी आपको एक graph बतला है कि a तो कम a x बढ़ा रहा थे वेपर pressure बढ़ रहा था अब मालो हम यहाँ पर दो component यहाँ पर यहाँ पर x a बढ़ है मतलब है कि mole fraction a का बढ़ा दे जाएगे वेपर pressure क्या होता जाएगा यह product चुकि यह तो constant value है तो यह दौनों का product बढ़ता जाएगा और जब x a 1 पहुत जाएगा तो यही जो partial pressure था वही उसकी pure state के वेपर pressure के बढ़ाबर हो जाएगा मतलब यह 1 तो यह और यह बढ़ाबर हो जाएगे जस्ट ऐसा ही यहाँ पर रेके कि x b 0 अर्थाक वहाँ पर कोई भी नहींगा जैसे कि आप x भी बढ़ा रहे हैं अर्थाक b के mole fraction बढ़ा रहे हैं या mole बढ़ा रहे हैं तो वेपर pressure उसका बढ़ता जाएगा जब x b 1 हो जाएगा तो वहाँ पर उसकी प्योर state का वेपर pressure हो जाएगा मतलब है कि वो वेपर pressure और solution का वेपर pressure बिल्ट बढ़ाबर हो जाएगे हम मान लिया जाए कि कि किसी भी point पर यह इस तरह से यह में रहे है तो हम वहां से extent line इस तरह से ले उस line पर जहां पर touch कर रहा है दौनों का यह graph जैसे यहां पर pv कर touch कर रहा है यहां पर p तो हम इस तरह से इन दौनों की veggies यहां पर देए कितनी है और उनको जोड़ दे तो उस point पर p total calculate हो जाएगा समझ गए ना बच्चो कि इस तरह से यह है जब दोनों component क्या हो वालिटाइल हों तो यह दो equation याद रखने हैं और इसका भी अभी में ग्राफ बना देता हूं जब दोनों क्या है आपने देखा कि दोनों को मिलाके graph लिया गया गया तो यह और अगर हम इस graph को ले कि यहनों पर हम P total लें और यहनों पर किसी A component को ले लें मालो X A लें तो आप देख रहें कि वो किस तरह का graph आएगा क्यों क्योंकि अगर आप इसमें देखें तो यह है M X और यह क्या है C तिक है और यह क्या है Y तो इसका मत्तब है कि यह जो हमारी slow भी होगी वो किसके बराबर दिख रही है P not A minus P not B यह जो हमारा intercept आ रहा है अंतहे हंट यह किसके बराबर है P not B के तो किस तरह का भी इत graph बने हो स्टेट टाइन एक्वेशन तो इस तरह से आपके ये ग्राउट स्वासे रिडेटेड दो ग्राउट बदा दिये हुए तो आप इसे दोट करें अब देखो मान दिया जाए कि दो पंपोनेंट ए और बी हैं और उनके मोल फ्रेक्स दोनों में पूछ लिये गए हुँ तो क्या रिलेशन आएगा तो मान दिया जाए कि ये है लिक्कूर इस्टेट है और ये क्या है याँ पर वैपर फेस मतलब वहां पर वैपर भरी लिये तो हम जबते हैं कि एक रिलेशन लगता है लिक्वूड स्टेट में अकॉर्डिंटू राउड कि जो कम्पोनेंट हैं उनकी पार्स किया प्रेसर है वो लिक्वूड स्टेट में होल फ्रेक्स करें जो इस तरह रिलेड़े है और एक है तो total pressure into vaper phase में उनका mole fraction नजर A का mole fraction, B का mole fraction इनकी waper phase में क्या है और total pressure क्या है इंकू कर देखे अगर हम दोनों इक pressure को compare करें को हम पाएगे कि हमारे पास आ गया ठिक है ये है γामा A तो वो हो गया आप देख रहे हैं कि partial pressure of A upon total pressure अर्था P not A into X A upon P total ऐसे ही अगर अगर आप B का मोल fraction वेपर फेस में देखें तो वो इस equation से निकाल सकते हैं और ध्यां रखें कि जो गामा A प्लस गामा B है वो कितना होता है 1 तो मनके ना अर्था एक का मोल fraction calculate करने वेपर फेस में तो दूतरा इस equation से भी complete कर सकते हैं तो यहां पर यह जो है गामा A और गामा B जो है यह जो है क्या है component के वेपर फेस में मोल fraction मतलब गामा A है मोल fraction of A इन वेपर फेस ठीक है ऐसे ही YB है तो B का मोल fraction वेपर फेस में तो आपको इन equations को याद रखना है एक relation और इसका object पुछा जो है competition में तो जैसे आप लेखते हैं कि गामा A is equal to अगर अगर P total को A के इन स्क्रेक्ट में A के होल fraction के बेस कर देखने तो यह लेख सकते हैं अभी हमने equation इवार के बताया था कि जो हो यहाँ आएगा वही एकवार आएगा बागी दूसरे component का वैपा pressure आता है और आप इसको उल्ड़ा करते हैं तो इस तरह हो जाएगा और बढ़ाते जाएं तो last में यह instant line equation बनीगा जिसमें 1 upon x है इसकोड to 1 upon gamma a into p total ठीक है पी not a upon p not b plus ठीक है पी not b minus p not a upon p not a ठीक है तो यह आपर यह है y, यह है x, यह है am और यह है c तो इसका मतलब है कि अगर हम इनके बीच में graphical representation करें तो हमें जो intercept है आप देख रहे हैं पी not a upon जो slope है उपी not a upon p not b के बराबर है और intercept आप दिखने है इस value तो अगर आप बीचर aspect में लिखोगे componently तो यह equation इस तरह से बन जाएगा तो यह जो है rouse law से related जितने भी formula थे मैंने वह आपको बता दिये अब हम इन से related कुछ questions करते हैं जो हम next video में देखेंगे तब तर के लिए why तब हम मिलते हैं next video में करते हुआँड़ बीचर के लिए यह आपको झाल को यह जो है कि अधाफ तरह